वनकम, वंदनम, स्वागतम, नमस्ते, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। हेलो दोस्तों, मैं आपकी प्रिय दोस्त प्रियंका आप सभी का स्वागत करती हूँ Gargi Classes के Indian express के Editorial Idea और एक्सप्लेनेशन पेज के डिस्कशन पे। आज डेट है टेंथ ऑफ जून 2024, मंडे है डे, ठीक है। तो आज शुरू करते हैं क्या है Editorial पेज पे। तो देखिए Editorial पे एक पेज पे, इस पे फर्स्ट आर्टिकल आपका जो है, यहाँ पे जो मिस्टर अशोक गुलाटी जी हैं ये बता रहे हैं कि जो हाँ, तो लेफ़्ट साइड में एक आर्टिकल नीचे जो है, एक आर्टिकल है कि आपको पता है कि देखिए अभी जो है एनडीए की जो गवर्नमेंट है ओथ सेरेमनी कल शुरू हुई थी दिल्ली में, ठीक है। तो ओथ सेरेमनी में जो क्या है, अभी इंडिया ने अपने आस पड़ोस के कुछ लीडर्स को बुलाया, स्पेशली नेपाल से, ठीक है, इसके अलावा बांग्लादेश से, इसके अलावा जो मालदीव्स हैं यहाँ के जो लीडर्स हैं, ठीक है, ये आए थे ओथ के सेरेमनी में, अगर आप वीडियोस आपने देखा होगा। तो यहाँ पे राइटर ये बताना चाह रही हैं कि इंडिया जो है, जो कि नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी, ठीक है, इसको जो है आज भी इंडिया यानी दिल्ली जो है तवज्जो दे रहा है, इस चीज़ का प्रूफ है। क्योंकि जब आ, मोदी जो है अब 3.0 यानी अपने जो honourable prime minister third time जो है एज अ प्राइम मिनिस्टर की जो ओथ ले रहे थे, तो उस समय इन लीडर्स का जो है प्रेजेंट होना उस ओकेजन में ये दिखाता है कि इंडिया जो है भले अपने आसपास के बड़े छोटे-छोटे देशों में बड़ा है, लेकिन फिर भी जो है अपनी नेबर फर्स्ट पॉलिसी को ये आज भी बरकरार रखता है, ठीक है। तो इस पर एक आर्टिकल है, देख लेते हैं क्या है। और इधर जो है देखिए ये सेम ही आर्टिकल है कि वुमेंस का जो पार्टिसिपेशन लोकसभा में है वो टोटली 13.6% है टोटल, ठीक है। और एटीन्थ लोकसभा में कितनी 74 वुमेंस जो है आउट ऑफ द 460 मेन में से 74 सिर्फ और सिर्फ वुमेंस थी। तो ये ऑलरेडी हमने डिस्कस किया है, क्योंकि इसी जो बीजेपी पार्टी है इन्होंने ही जो है आज से 2 साल पहले वुमेंस का रिजर्वेशन बिल भी निकाला था, I think 2023 में निकाला था, ठीक है, 23 या 22 में निकाला था वुमेन रिजर्वेशन का, कि 33% पार्लियामेंट में कंपलसरी होना चाहिए, ठीक है। तो इसी चीज़ के लिए यहाँ पे थोड़ा सा जो है राइटर इन्फेसाइज कर रही है कि जो है बिल पास हो गया, लेकिन ये चीज़ रेट और बढ़ती हुई नहीं दिख रही है, ठीक है। और मैक्सिको का भी एग्जाम्पल दिया है कि वहाँ के भी फर्स्ट प्रेसिडेंट जो है एज अ वुमेन इलेक्ट हुई हैं वहाँ पे भी। तो ये सेम ही आर्टिकल है, रिपीटेटिव नए पॉइंट्स इसमें नहीं है, ठीक है। तो शुरू करते हैं यहाँ से आर्टिकल हम कि रूरल इंडिया का जो आर्टिकल था। देखिए राइटर बता रहे हैं कि यहाँ पे अब देखिए रिजल्ट इलेक्शंस के आ चुके हैं, ठीक है। तो राइटर यहाँ थोड़ा सा जो है अब क्वेश्चन कर रहे हैं कि जो ऑपोजिशन जो आज इंडिया ब्लॉक के फॉर्म में है, ठीक है, वो जो हो हल्ला मचा रहे थे कि जो वोटिंग मशीन है वो ठीक नहीं है, वीवीपैट जो है चीटिंग करता है, वोट वेरीफाइड पेपर, तो वो चीज़ें अब वो काफ़ी शांत होती हुई दिख रही है, ठीक है। तो राइटर ने कहा कि इससे हमें ये लेसन ज़रूर मिल जाता है कि इंडिया जो इंडिया के डेमोक्रेटिक प्रोसेस में इलेक्ट्रल वोट जो है यानी वीवीपैट ईवीएम मशीन ने अपना जो है एक लेवल बना लिया है, ठीक है। तो यहाँ पे क्रेडिट जो है एक इलेक्शन कमीशन को भी जाता है, क्योंकि इन्होंने वर्ल्ड लेवल को भी ये दिखा दिया कि डेमोक्रेसी में इलेक्शन जो है फ्री एंड फेयर लेवल पे ही होता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि देखिए राइटर बता रहे हैं कि यहाँ पे जो है इलेक्शन कमिश्नर ने भी ये बोला था कि जो परिणाम है उसी में ही प्रमाण है, ठीक है, the proof is in the results, ठीक। तो यहाँ पे राइटर यही बता रहे हैं कि ईवीएम ने अप्रूव कर दिया क्योंकि जिस हिसाब से सीट्स का बाइफर्केशन हुआ है कि जैसे रूलिंग पार्टी को कितना मिला, ओपोजिशन को कितना मिला, अदर्स को कितना मिला, उससे पता चल रहा है कि आपका ईवीएम का चीटिंग तो जो क्लेम लगा रहे थे वो तो कहीं स्टैंड ही नहीं करता, राइट। तो यहाँ डेमोक्रेसी मेंटेन है आज भी, है ना। तो इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए राइटर बता रहे हैं कि फिर भी आज जो है लोग कुछ ना कुछ क्रेडिबिलिटी को लेकर जो है बात करते रहेंगे, कभी एग्जिट पोल पर जो है क्लेम क्लेम करते रहेंगे। अगर हम इन सब को भी हटा दें तो राइटर बता रहे हैं कि देखिए, लेकिन एक चीज़ देखने वाली बात है कि ऑपोजिशन जो है, राइटर बता रहे हैं कि ऑपोजिशन भले अपनी गवर्नमेंट नहीं बना पाई है, लेकिन उसे इस चीज़ से खुशी है कि उन्हें एक अच्छा पोजीशन मिल गया ऑपोजिशन के लिए, ठीक है। क्यों? क्योंकि जो एनडीए है, जो एनडीए यानी बीजेपी जो गवर्नमेंट है, उनको जो जितना पहले 2019 में 303 सीट मिली थी वो अब जो है सिर्फ 240 ही मिली है, ठीक है। तो इसकी वजह से जो है अब इन्हें अलायंस बनाने पड़ रहा है चंद्रबाबू नायडू और नीतीश कुमार के द्वारा, ठीक है, क्योंकि मेजॉरिटी पार्टी थी एनडीए के अलायंस में, जो इनको अलायंस में थे बीजेपी के, ठीक है। तो यहाँ पे राइटर ये बताना चाह रहे हैं कि देखिए ये बेसिक चीज़ें हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन राइटर ये बता रहे हैं कि ऐसा क्या रीज़न है, ठीक है, ऐसा क्या रीज़न है जिसकी वजह से कहीं ना कहीं जो वोट है वो काउंट काउंट जो है वोट की काउंट वो रिड्यूस हुई है। क्या ऐसा है कि आ, कि ये लोगों को ये डर था कि फंडामेंटल चेंजेस हो जाएंगे अगर ये मेजॉरिटी में आ गई, या फिर ये डर था कि कास्ट और रिलीजियस फैक्टर्स या फिर इकोनॉमिकल फैक्टर जैसे unemployment, high inflation, chronic capitalism या वाइडनिंग इनइक्वालिटीज़ बढ़ रही हैं, या फिर वुमेंस को फ्रीबीज देने की जो प्रोमिसेस करी हैं, क्या ऐसे रीजंस हैं, या फिर इन सारे मिलने की वजह से इन सब के कॉम्बिनेशन से एक रीज़न है जिसकी वजह से यहाँ पे वोटिंग कम हुई है। तो कि थोड़ा सा पॉलिटिकली है, लेकिन राइटर कह रहे हैं कि इन सब के लिए आपको जो है एक अलग अलग आस्पेक्ट देखना होगा। एक अलग अलग एस्पेक्ट बोले तो इससे अच्छा जैसे राइटर बता रहे हैं कि आप यहाँ जो है अलग अलग कॉन्स्टिट्यूएंसी की बेसिस पे आप एनालाइज कर सकते हो। तो यहाँ सबसे पहले पॉइंट जो उठाया है राइटर ने वो है रूरल डोमिनेटेड का, ठीक है। तो इन्होंने राइटर ने बताया कि देखिए जहाँ रूरल में पहले 2019 में इस गवर्नमेंट को 253 सीट्स मिली थी, आज उसी गवर्नमेंट को 2024 के इलेक्शन में 193 सीट्स ही मिले हैं। काफ़ी ज़्यादा ह्यूज डिक्लाइन देखने को मिला है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है राइटर बता रहे हैं sixty two sixty three of seats जो है लूज हुई हैं यहाँ पे बीजेपी की, ठीक। तो यहाँ पे जो है राइटर बता रहे हैं कि क्या ऐसा रीज़न है। तो जैसे इन्होंने कहा है कि अगर आप आज भी विलेज लेवल पे एनएसओ की हाउस होल्ड एक्सपेंडिचर के सर्वे के अकॉर्डिंग बताया जाता है कि आज भी ऑन एन एवरेज गांव में पर मंथली जो एक्सपेंडिचर है वो सिर्फ और सिर्फ तीन हज़ार सात सौ तिहत्तर रुपये ही है, ठीक है। और अगर हम फैमिली साइज़ को थोड़ा बढ़ा के फोर पॉइंट फोर यानी चार से पाँच लोगों के बीच में भी देख लें जिसमें बच्चे भी इंक्लूडेड हैं, तो मंथली एक्सपेंडिचर जो है सोलह साढ़े सोलह हज़ार के आसपास ही रहता है। दैट मीन्स ब्रॉडली इनकम जो है रूरल फैमिली इनकम वो बीस हज़ार से ज़्यादा नहीं है। दैट मीन्स राइटर बता रहे हैं कि कहीं ना कहीं जो है यहाँ पे रूरल लोगों की थोड़ी नाराज़गी रही है गवर्नमेंट से, ठीक है, क्योंकि एक तो सैलरी इतनी नहीं है, ऊपर से जो है यहाँ पे ऑल दो राइटर बता रहे हैं कि इन इन गवर्नमेंट ने, नरेंद्र मोदी की गवर्नमेंट ने काफ़ी चीज़ें इंट्रोड्यूस करी हैं specifically on rural areas, like build toilets build करना, हाउस पीएम आवास, ड्रिंकिंग वाटर हो गया, हर घर जल, हर घर नल से जल, है ना, रूरल रोड्स हो गए, इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई हो गया, ठीक है। लेकिन फिर भी जो है रूरल्स का जो इनकम है वो काफ़ी ज़्यादा लो था, ठीक है, क्योंकि बेसिकली अगर आप देखोगे इंडिया के जो रूरल एरिया है वो किस पे बेस्ड है, एग्रीकल्चर पे, और एग्रीकल्चर का जो ग्रोथ है कंटिन्यूसली वो भी देखोगे काफ़ी स्लो है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं राइटर कह रहे हैं कि ये जो है मार्जिनली डिक्लाइन होने की वजह से भी जो है एक माना जा रहा है कि सेकेंड टर्म के कंपैरेटिवली थर्ड टर्म पे रूरल की तरफ से वोटिंग्स कम आई है, ठीक है। अगर जैसे अब बात करें कि रूरल में जो मेन ऑक्यूपेशन है वो है एग्रीकल्चर फ्रंट, ठीक है। तो राइटर बता रहे हैं कि अगर आप जीडीपी के 2023-24 का डेटा देखोगे तो इसकी जो ग्रोथ है वो मात्र 1.4% है, ठीक है। और अगर आप सेकंड एडवांस एस्टिमेशन जब आया था 2023-24 का क्वार्टर्स का, तो मिनिस्ट्री ऑफ मॉस्पी ने भी ये बात बोली थी कि इसकी ग्रोथ जो है 0.7% ही है, ठीक है, जबकि ओवरऑल जीडीपी की ग्रोथ 8.2% है। तो सोचिए एग्रीकल्चर का 0.7% सेकंड क्वार्टर्स में और 1.24% सेकंड फर्स्ट क्वार्टर्स में, तो इतना ज़्यादा वेरिएशन, मतलब ओवरऑल जीडीपी की ग्रोथ 8%, लेकिन एग्रीकल्चर सेक्टर जिस पे जिस पे सबसे ज़्यादा हाईली पॉपुलेशन डिपेंडेंट है, ठीक है। तो यहाँ पे राइटर बता रहे हैं कि ऑल्दो आपका इकोनॉमी जीडीपी जो ग्रोथ है वो आपके जी ट्वेंटी कंट्रीज़ में जितने भी हैं बहुत सारे कंट्रीज़ में आप आगे हो, ठीक है, लेकिन आपकी खुद की जो पॉपुलेशन 45% जो एक ही सेक्टर पे डिपेंड है वो है एग्रीकल्चर, और उसकी ग्रोथ कितनी है मात्र 1.4%। तो कहीं ना कहीं जायज़ है कि इतनी बड़ी ह्यूज पॉपुलेशन की जो नाराज़गी है वो गवर्नमेंट से रहना ऑब्वियस है, ठीक है। तो इसी चीज़ की वजह से राइटर बता रहे हैं। और इसका इसके अलावा राइटर ने बताया कि देखिए पाँच किलो पर मंथ जो है फ्री राइस और वीट देना काफ़ी नहीं है लोगों के लिए, क्योंकि यहाँ पे बात आ जाती है रियल इनकम जब तक लोगों की नहीं बढ़ेगी तब तक लोगों का जो है लेवल क्वालिटी ऑफ लाइफ भी नहीं बढ़ेगी, ठीक है। तो यहाँ पे जो है राइटर बता रहे हैं कि यहाँ पे तीन चीज़ें थोड़ा सोल्यूशन बता रहे हैं कि हमें रिकमेंडेड कर रहे हैं कि क्या क्या करना चाहिए। पहली बात राइटर ने बताया कि देखिए यहाँ पे ह्यूज पॉपुलेशन विलेज लेवल पे जो है किस पे डिपेंड है, एग्रीकल्चर पे डिपेंड है, ठीक है। तो यहाँ हमें नीड है किस चीज़ की, यहाँ पे हाईली प्रोडक्टिविटी को बढ़ाना और किसकी तरफ, नॉन फार्म की तरफ शिफ्ट करने की ज़रूरत है यहाँ पे, ठीक है। और अब जैसे फॉर एग्जांपल राइटर कह रहे हैं कि या तो रूरल इकोनॉमी से हम अर्बन इकोनॉमी की तरफ शिफ्ट हो, है ना, या फिर हम जो है अर्बन रूरल एरिया में ही रहते हुए लोगों की जो स्किल फॉर्मेशन है, हाई प्रोडक्टिविटी जॉब्स की स्किल्स जो है हम लोगों को देना शुरू करें, पहली चीज़। दूसरी चीज़ इन्होंने ये बात बोली है कि हमें शिफ्ट करना है सप्लाई चेन की तरफ। देखिए अगर एग्रीकल्चर अगर आपको सपोर्ट नहीं दे रहा कि बारिश की वजह से या एल नीनो की वजह से, तो राइटर बता रहे हैं आप नॉन एग्रीकल्चर जैसे पोल्ट्री हो गया, फिशरी हो गया, डेयरी हो गया, फ्रूट्स हो गया, वेजिटेबल हो गए, हाई वैल्यू एग्रीकल्चर जो गुड्स होती हैं, पेरिशेबल गुड्स हैं जिन्हें बहुत जल्दी मूव करना होता है, इन जैसी चीज़ों पे हम फोकस कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल के लिए राइटर यहाँ अमूल मॉडल का यूज़ कर रहे हैं। आपको पता है अमूल जो कंपनी है ये कॉपरेटिव सेक्टर है, ठीक है, और कहाँ की है, ये गुजरात की है, ठीक है। ये अपने आसपास के इसने आउटलेट अपना इंडिया में ऑल ओवर इंडिया में ओपन कर लिया है, लेकिन मेजर ये गुजरात से है और गुजरात में ये हाईली सक्सेसफुल है। अपने आसपास के जितने भी विलेजेस हैं उनसे ये मिल्क अपने अपने जोन, अपने अपने बूथ से कलेक्ट करके ये ओवरऑल उस पूरे डिस्ट्रिक्ट्स में डिस्ट्रीब्यूट करता है, है ना, क्योंकि पेरिशेबल गुड्स है, मिल्क ज़्यादा दिन तक सस्टेन नहीं रह पाएगा। तो यहाँ पे जो राइटर बता रहे हैं कि पेरिशेबल गुड्स अगर हम लगाते भी हैं तो उसके लिए हमें सप्लाई चेन्स को फोकस करने की ज़रूरत है जिससे इनकम बढ़ सके, ठीक है, रूरल लेवल पर। तीसरा जो पॉइंट है राइटर ये बता रहे हैं कि हमें एक्सट्रीम वेदर जैसे फॉर एग्जांपल हीट वेव्स है, फ्लैश फ्लड्स है, तो अगर ये इस फिनोमिना अगर हमें देखने को मिल रही हैं तो हमें यहाँ पे क्या करने की ज़रूरत है, हमें स्मार्ट एग्रीकल्चर करने की ज़रूरत ज़रूरत है, ठीक है। एग्रोवोल्टिक जैसे फॉर एग्जांपल एग्रोवोल्टिक बोले तो सोलर पैनल्स का यूज़ करके, ठीक है, फार्मर्स को जो है और उनकी इनकम्स और उनकी फार्मर्स को जो ड्रॉट बेस्ड फ्लड्स होंगी, क्रॉप्स होंगी, उनको फोकस करने की ज़रूरत है कि कुछ क्रॉप्स ऐसे होते हैं ना कि गर्मी में भी या फ्लड आने के बावजूद भी, भी जो है पनप सकती हैं, तो उन जैसे क्रॉप्स को हमें फोकस करने की ज़रूरत है। तो यहाँ पे राइटर ने ना शिवराज चौहान, एक मिनट, शिवराज चौहान जो कि एमपी के सीएम रहे हैं, ठीक है, कैबिनेट में अभी आ, ऐसा लग रहा है कि ये कैबिनेट में रहेंगे सेंटर में, तो यहाँ पे इन्हें पंद्रह साल का एक्सपीरियंस है एमपी में एग्रीकल्चर के सेक्टर में काफ़ी ज़्यादा जो है ग्रोथ करने का। तो राइटर बता रहे हैं कि यहाँ पे ये बहुत अच्छे बेस्ट पर्सन हो गया अगर इन्हें जो है कैबिनेट में एग्रीकल्चर का डिपार्टमेंट दिया जाएगा तो, ठीक है। तो ये एक आर्टिकल था। अब नेक्स्ट आर्टिकल पर चलते हैं। देखिए नेक्स्ट आर्टिकल जो है राइटर इसमें ये बता रहे हैं कि आपको पता है ओथ सेरेमनी थी, तो ओथ सेरेमनी में आपको पता है इंडिया जितना, जैसे आपका अगर मान लीजिए जैसे फॉर एग्जांपल हम मैप देख लें, ठीक है, ठीक है, ये अगर इंडिया भी है तो यहाँ से ये पाकिस्तान हो गया, ठीक है, इधर से आपका बांग्लादेश हो गया, फिर इधर से म्यांमार हो गया, है ना, और ऊपर से ये नेपाल, है ना, इधर से आपका श्रीलंका और नीचे मालदीव्स आ जाता है थोड़ा नीचे, है ना। तो ये सारे नेबर्स कंट्री हैं। तो इसमें से अभी जो है कुछ कंट्रीज़ के, जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप मान लोगे तो जैसे श्रीलंका से आए थे मिस्टर म्यूजू, ठीक है, बांग्लादेश से आई थी, ठीक है, जो बेगम है, आ, मैं उनका नाम भूल रही हूँ, ठीक है, आ, जो वो वहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं, ठीक है, बांग्लादेश की। इसके अलावा नेपाल से भी लीडर्स आए थे और इसके अलावा पाकिस्तान से भी इनवाइट किया था, लेकिन पाकिस्तान से कोई नहीं आया, ठीक है। तो इससे पता चल रहा है, एक तो ये चीज़ पता चल रही है, राइटर बता रहे हैं कि इंडिया की जो नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी है इंटरनेशनल रिलेशन में, अ, इंडिया ने अपनी neighbourhood first policy, that means neighbourhood first policy क्या है कि इंडिया ये कहता है कि अगर मैं कुछ भी साउथ एशियन कंट्रीज़ में डेवलपमेंट करूँगा तो मैं अपने पहले नेबर्स कंट्री पे, अ, फोकस करूँगा। कोई भी ग्रोथ हो गया, कोई भी मॉडल्स को लेके आना होगा कि मैं अपने जो भी बांग्लादेश हो गया, नेपाल हो गया, भूटान हो गया, ठीक है, या फिर आपका म्यांमार हो गया, श्रीलंका हो गया, या फिर आपका मॉरिशियस हो गया, कोई भी कंट्रीज़ या, अ, है ना, तो इनमें मैं इन्हीं को पहले फोकस करना ही जो है टारगेट है किसका, इंडिया का नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी पे। तो यहाँ पे ये इतनी बड़ी सेरेमनी जो ओकेजन था, इनमें नेबर्स को बुलाना राइटर बता रहे हैं कि क्रेडिबिलिटी को दिखाती है इस गवर्नमेंट की, ठीक है। लेकिन वहीं अगर आप जैसे, अ, पाकिस्तान की बात करोगे तो राइटर बता रहे हैं कि इस्लामा के बाद से भी, इस्लामाबाद में भी इन्विटेशन गया था, लेकिन वहाँ से कोई भी जो अभी कुछ टाइम पे खटपट चलने की वजह से जो है अभी मामला 2021 में थोड़ी सीज फायरिंग होने की वजह से जो है खटपट है, मामला जो है अभी शांत होता हुआ नहीं दिख रहा है। और अभी आपको पता है रिसेंटली जो है इलेक्शंस भी हुए थे, तो गवर्नमेंट थोड़ी ऐसी गवर्नमेंट है जो प्रो इंडिया नहीं है, है ना। अगर इमरान खान की गवर्नमेंट सेलेक्ट होती, इलेक्ट होती तो शायद प्रो गवर्नमेंट होती और शायद मोस्ट प्रोबेबली वो आते भी यहाँ इंडिया में, ठीक है। तो खैर एक तो ये हो गया। इसके अलावा जो है चाइना की तरफ से राइटर बता रहे हैं शी जिनपिंग तो नहीं आए, लेकिन हाँ ऑल्दो जो है राइटर बता रहे हैं कि नेक्स्ट मंथ हमारे जो ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर हैं कजाकिस्तान में जाएंगे, समिट है वहाँ पे, तो शी जिनपिंग से वहाँ मिलने का ज़्यादा चांसेस है वहाँ पे, ठीक है। ऑल्दो राइटर बता रहे हैं कि चाइना जो है अभी थोड़ा इन्होंने अपने ऑफिशियल मीडिया में ये बात बोली कि जो अभी एनडीए की गवर्नमेंट बीजेपी है वो कहीं ना कहीं फेलियर हुई है मेजॉरिटी लेने में, लेकिन कहीं ना कहीं ये बता रहे हैं कि, अ, इनका कहीं ना कहीं जो है इम्पैक्ट थोड़ा डेमोक्रेसी में कम हुआ है। लेकिन वहीं वेस्ट जो है, वेस्ट यानी अमेरिका या यूके या और भी जो कंट्रीज़ है वो अप्रिशिएट कर रही है इंडिया के सिलेक्शन से, क्योंकि इंडिया, वो ये बताना चाह रहे हैं कि इंडिया में डेमोक्रेसी स्टेबल है, अभी भी स्टेबल है। क्यों? क्योंकि ऑपोजिशन लीडिंग, अ, रोल में अगर एक पार्टी है तो स-, ऑपोजिशन में ऑपोजिशन को अच्छा खासा सीट मिला है, इस चीज़ का काफ़ी अप्रिसिएशन दिया गया है, ठीक है। तो ये एक ओवरऑल आर्टिकल था, ठीक है। तो नेक्स्ट आर्टिकल पे चलते हैं। देखिए नेक्स्ट आर्टिकल यहाँ पे कुछ पॉइंट्स राइटर गवर्नमेंट के बारे में ही बता रहे हैं कि देखिए राइटर बता रहे हैं कि अभी तो क्या है, जैसे जैसे इलेक्शंस का रिजल्ट आ गया उसके बाद से क्या होता है कि जो प्रोमिसेस एक पॉलिटिकल पार्टी कैंपेन के टाइम करती है या फिर जो ऑपोजिशन सामने वाले रूलिंग पार्टी से क्वेश्चन करता है, इलेक्शन के रिजल्ट के बाद सब शांत पड़ जाता है, ठीक है, कहीं ना कहीं जो है नेगलेक्ट करने लग जाते हैं। तो राइटर थोड़ा सा जो है क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं और यहाँ ये पूछ रहे हैं कि क्या हुआ इस गवर्नमेंट का, हमारे प्राइम मिनिस्टर का, कि हम तो ये प्रॉमिस कर रहे थे सबका साथ सबका विकास, कहाँ है वो सबका साथ। खैर हमें ये तो मैटर ध्यान नहीं देना, लेकिन हमें जो है मेन फोकस करना है कि कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स इन्होंने इस राइटर ने हाईलाइट करी हैं गवर्नमेंट के लिए, ठीक है, तो वो एक बार देख लेते हैं। तो राइटर यहाँ ये बताना चाह रहे हैं कि देखिए अभी हमारे पास जो है कुछ इश्यूज़ हैं, जैसे कि अगर जैसे फॉर एग्जांपल सबसे पहले जिस तरह से हमारा अचानक से हीट वेव्स बढ़ रहा है तो उसके लिए हमारे क्या एक्शंस होंगे। वाटर क्राइसिस एक इशू है जो बेंगलुरु में और दिल्ली में जो है अर्बनाइजेशन की वजह से काफ़ी जो है फ्रिक्वेंटली हमें देखने को मिल रही है। इसके अलावा जो हमारी ग्रोथ और सोशल चेंजेस के अकॉर्डिंग हमें क्या क्या आगे करना है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें जो है राइटर बता रहे हैं कि एक, एक इशू दिख रहा है कि इंडिया आगे क्या करेगा। इसके साथ साथ जो आपका मार्जिनल फार्मर्स हैं, ठीक है, जिसमें टू थर्ड ऑफ कल्टिवेटर्स जो हैं, जिन्हें, जिनके पास एक हेक्टेयर लैंड तक भी नहीं है, उनके लिए क्या अब गवर्नमेंट करने वाली है, ठीक है। तो यहाँ पे, अ, राइटर बता रहे हैं। इसके साथ साथ जो है इन्होंने बोला कि कुछ हमारे पास सोशो इकोनॉमिक चैलेंजेस भी हैं, जैसे फॉर जैसे इंडिपेंडेंस के बाद से अब जो है हमारे पास जो अनएम्प्लॉयमेंट है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, ठीक है। तो राइटर बता रहे हैं कि अनएम्प्लॉयमेंट स्पेशली एग्रीकल्चर में हो या इनफॉर्मल सेक्टर्स में, इन सेक्टर्स में बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, ठीक है। इसके साथ साथ जो है यहाँ पे बात आ जाती है कि एजुकेशन लेने के बावजूद भी जो है लोग को लोगों, लोगों को नौकरी नहीं मिल रही और कुछ लोग इसमें वापस एजुकेशन लेकर जो है एग्रीकल्चर फील्ड में जाना चाह रहे हैं, ठीक है। ऑल्दो राइटर यहाँ थोड़ा सा क-, तंग, अ, क-, मतलब टॉन्ट मार रहे हैं कि ऑल्दो वो क्योंकि लोग कम ही लोग जो है एग्रीकल्चर फील्ड में जाना चाह रहे हैं क्योंकि मैरिज के मार्केट में उसकी कोई लो स्टेटस है, डिमांड नहीं रहती है, शादी करते तो लोग स्टेटस देखते हैं ना। खैर जो है इसके अलावा राइटर बता रहे हैं कि सेंचुरी अगो हमारे अंबेडकर जी ने भी ये बात बोली थी कि देखिए अगर इंडिया को आगे बढ़ाना है तो एग्रीकल्चर की प्रॉब्लम को सॉल्व करने का एक ही तरीका है, वो है इंडस्ट्रियलाइजेशन, ठीक है। लेकिन राइटर कह रहे हैं कि इतना टाइम हो गया लेकिन हम तो यहाँ अलग ही अचीव करते हुए दिख रहे हैं, हमारी जो चीज़ें कैंपेन में दिखती हैं वो रियलिटी में नहीं दिखती हैं, थोड़ी नाराज़गी दिखा रहे हैं, ठीक है। तो राइटर बता रहे हैं इसके अलावा कुछ एग्जाम्पल्स राइटर्स यूज़ कर रहे हैं, जैसे अगर हम बाहर के कंट्रीज से देखें कि उन्होंने क्या क्या बिल्ड किया, जैसे यहाँ पे एग्जाम्पल्स बता रहे हैं, जैसे जर्मनी ने बाहर के इन्वेस्टर्स को अट्रैक्ट करने के लिए इसने क्या किया, टेक्निकल स्किल्स बढ़ाया अपने लोगों में, ठीक है। सेम ऐसे ही सिंगापुर ने जो है क्या करा, ease of doing. Ease of doing मतलब क्या होता है कि जैसे अगर आपका जैसे फॉर एग्जाम्पल कंट्री है, कोई भी कंट्री है, जैसे सिंगापुर है यहाँ पे, तो इसने क्या किया कि कोई भी अगर इन्वेस्टर बाहर से आ रहा है तो भैया उसके लिए सबसे पहले अगर कोई फैक्ट्री खोलनी है तो लैंड चाहिए होता है, लैंड के साथ उसे लेबर चाहिए, लेबर के साथ जो है उसे इलेक्ट्रिसिटी चाहिए होता है, ठीक है। इसके अलावा वाटर चाहिए, वहाँ पे फैसिलिटीज़ चाहिए। इसके अलावा इसके ये सारी चीज़ें पास करने के लिए आपको जो है गवर्नेंस का जो है आपकी जो गवर्नेंस होगी उनका जो है आपको परमिशन मिलना चाहिए। जब ये सारी चीज़ें ईजिली अवेलेबल हो जाएंगी ना तो क्या होगा, बाहर से जो इन्वेस्टर्स आएगा वो ईजिली जो है इन्वेस्ट कर पाएगा आपके फील्ड में, आपकी कंट्री में। तो ये इसी चीज़ को जो है सिंगल विंडो में शिफ्ट करना, जैसे अगर आप इंडिया में बात करोगे तो आपको एक क्लियरेंस लेने के लिए दस हज़ार विंडोज़ में जाने होते हैं, इतने सारे इतनी ज़्यादा फॉर्मेलिटीज़ होती है गवर्नमेंट में, ठीक है। तो यहाँ पे जो है ये चीज़ें काफ़ी हटा दी गई हैं सिंगापुर में, ठीक है। अगर चाइना की बात करें तो चाइना ने अपना एक्सेलेंट इंफ्रास्ट्रक्चर से बाहर के लोगों को जो है अट्रैक्ट किया है। और अगर हम यूएस और अगर हम स्विट्ज़रलैंड की बात करें तो इन्होंने जो है इनोवेशन सिस्टम से, अब सोचिए एआई पे वो अब इतना अपना माहिरी हासिल करने वाले हैं, महारत हासिल करने वाले हैं, तो अपना इनोवेशन से वो क्या करते हैं, बाहर के इन्वेस्टर्स को अट्रैक्ट करते हैं। तो राइटर यहाँ पूछना चाह रहे हैं कि इंडिया का क्या सीन है, इंडिया क्या बिल्ड कर रहा है, ठीक है। तो राइटर बता रहे हैं कि कहीं ना कहीं इंडिया के पास जो बेसिक चीज़ें हैं, जैसे अगर ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस की अगर हम बात करें तो वहाँ पे करप्शन है, कॉन्ट्रैक्ट ज़्यादा होता है, अपने ही जान पहचान में भाई बंधुओं में चीज़ें देना, जो पॉलिसीज़ गवर्नमेंट के रेगुलेशन है उसमें अनसर्टेनिटी है, फ्रॉड होना, ठीक है। और स्पेशली जो की प्रोडक्शंस होते हैं जैसे इलेक्ट्रिसिटी, लैंड या फिर आपका जो आ, ये सारी चीज़ें काफ़ी एक्सपेंसिव हो जाती हैं, ठीक है। यहाँ पे जो है एक्विजिशन लेना, लैंड लेना, ठीक है, ये इतना ईजिली टास्क नहीं हो पाता, जिसकी वजह से बाहर की कंपनियाँ यहाँ के इन्वेस्ट करना नहीं चाहती हैं, ठीक है। तो इसके अलावा जैसे अभी राइटर बता रहे हैं कि अभी रिलायंस और अडानी ग्रुप के द्वारा भी जो है साउथ कोरियन के ऊपर पेटेंट लगा दिया गया है, ठीक है। ऑल्दो जो है राइटर कह रहे हैं कि ये बड़े इंडियन हाई इंडिया के जो बहुत ही वेट टाइकून्स हैं, बिजनेसमैन, उनके द्वारा लगाया गया है। ऑल्दो जो है ये एम्बैरेसिंग वाला सीन हो जाता है, ठीक है। खैर इसके साथ साथ जो है राइटर बोल रहे हैं कि द ग्लोबल कैपेबिलिटी सेंटर्स जो होते हैं, ठीक है, एमएनसीज जो मेनली इनोवेशन का काम करती है, कहीं ना कहीं जो है वो राइटर बता रहे हैं कि इसमें जो है बाहर की कंपनियां ज़्यादा अच्छा कर रही हैं रेदर देन इंडियन से, ठीक है, क्योंकि उन्हें कॉम्पिटिट भी बाहर करना है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है राइटर बता रहे हैं एक चीज़ और क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि उसका क्या हुआ, हमारे पास जो एबंडेंट फैक्टर ऑफ लेबर्स था, ठीक है, हमें डेकेड हो गए हैं, कहीं ना कहीं इंडिया इस चीज़ में फेल रहा है, इंडिया की जो स्कूल्स हैं वो फेल रही हैं, क्योंकि हमने अपने जो स्टूडेंट्स हैं उनके पास लिमिट स्किल्स रखी हैं, स्कूलिंग सिस्टम ऐसा है, स्ट्रक्चर ऐसा है कि वो लेबर मार्केट में कॉम्पिटिट नहीं कर पा रहे हैं, चाहे वो हाई स्कूल लेवल पे हो चाहे कॉलेज लेवल पे हो, उनके डेवलपमेंट जो जॉब्स हैं मेनली जो है लो स्किल बेस्ड हैं, ठीक है। इवन उन्हें जो जॉब मिल रही है वो भी लो स्किल बेस्ड ही मिल रही है, ठीक। जैसे ऑल्दो राइटर बता रहे हैं कि ऑल्दो इंडिया की गवर्नमेंट ने ग्रॉस ग्रॉस एनरोलमेंट रेशो यानी स्कूल में इनरोल होने का जो रेशो है टेंथ का, ट्वेल्थ का, कॉलेज का, ये बढ़ गया है वर्ल्ड लेवल पे, ठीक है, लेकिन उसकी जो स्किल्स हैं उससे जो डेवलपमेंट है वो काफ़ी ज़्यादा लो है, ठीक है। और राइटर बता रहे हैं कि हमारे ही इंडिया में बहुत सारे पेरेंट्स डेस्परेट हैं अपने बच्चों को बाहर भेजने के लिए, लेकिन वो अफोर्ड नहीं कर पाते, तो वो क्या करते हैं, यूक्रेन, किर्गिस्तान, फिलीपींस जैसे देश दो, देशों में अपने बच्चों को एमबीबीएस करने के लिए या हायर एजुकेशन के लिए भेज देते हैं, ठीक है। तो कहीं ना कहीं जो है हमारा इंस्टीट्यूशंस में भी काफ़ी ज़्यादा लैक है यहाँ पे, ठीक है। और इसके अलावा राइटर बता रहे हैं कि यहाँ पे जो सेल्फ मोटिवेटेड यंग पीपल होते हैं उनका जो अलोकेशन है वो काफ़ी सिकुड़ा हुआ है। वो क्यों? क्योंकि जो इंस्टीट्यूशंस हैं, ठीक है, जो रिसर्च, जो इंडस्ट्रीज़ हैं वो ग्रेजुएट्स मांगती हैं उनके विद हाई स्किल्स के साथ, लेकिन वो चीज़ काफ़ी रिड्यूस्ड है। और इवन राइटर बता रहे हैं कि जैसे यूएस जैसे कंट्रीज़ में भी जो है इंडियन स्टूडेंट्स जो पीएचडी कर रहे थे वो अब स्टैग्नेंट हो गया है। पहले जहाँ रिसर्च का जो लेवल बढ़ रहा था वो स्टैग्नेंट हो गया है, ग्रोथ नहीं दिख रही है, ठीक है। तो यहाँ पे राइटर बता रहे हैं कि जो मार्केट है वो काफ़ी ज़्यादा डिस्ट्रॉयड हो गया है, स्पेशली लेबर मार्केट का। और अगर हम इंडियंस के यूथ की बात करेंगे, चाहे वो एग्रीकल्चर हो या फिर इसके अलावा और जो सेक्टर्स हैं, ठीक है, तो यहाँ पे राइटर बता रहे हैं कि और इवन जो है थोड़ा सा यहाँ पे गवर्नमेंट की भी क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा पॉलिटिशियंस जो हैं पैडल चलाने जैसे लाइक ना प्रोमिसेस करते हैं कि हम ये करेंगे वो करेंगे, लेकिन वो चीज़ें नहीं होती हैं, ठीक है। एम्प्लॉयमेंट जो है प्रॉब्लम साइमल्टेनियसली इंप्रूव नहीं हो रही है, ठीक है, जिससे सोशल जस्टिस मिल सके उन्हें, तो वो बनी हुई है अभी भी जो है हमारे सराउंडिंग में, ठीक है। तो राइटर यही बता रहे हैं। और इसके साथ साथ इन्होंने बात बोली है कि देखिए अगर आप बात करोगे कि गवर्नमेंट जॉब्स में लोगों को कितना जॉब मिल रहा है, ठीक है, वो भी डिक्लाइन हो गया है। क्यों हो गया है? क्योंकि देखिए टेक्नोलॉजी बहुत तेज़ी से बढ़ रही है, फिस्कल प्रेशर गवर्नमेंट में होता है, कंपटीशन काफ़ी ज़्यादा है, स्टेट सेंटर का हो जाता है, तो वैकेंसीज हो गए, लीक पेपर हो जाता है, जुडिशरी के ऑर्डर्स आ जाते हैं काफ़ी सारे एग्जाम्स में। तो इससे क्या होता है कि ओवरऑल जो गवर्नमेंट एग्जाम जिनसे पास करके जॉब भी मिल रही है वो भी काफ़ी ज़्यादा रिड्यूस हो गई है। तो ऑटोमेटिकली हमारे यंग मिलियंस ऑफ जो यंगस्टर्स हैं वो एग्जाम्स जो हैं क्लियर भी नहीं कर पाते और इवन वो सक्सेस भी नहीं हो पाते, और होते भी हैं तो बहुत ही कम लेवल पे होते हैं, ठीक है। और इसके साथ साथ जो है इन्होंने बोला है कि काफ़ी ज़्यादा जो है बच्चे वेट करते हैं सिर्फ और सिर्फ स्पेसिफिकली गवर्नमेंट जॉब्स के लिए, जिससे हमारा जो यूथ है वो काफ़ी ज़्यादा डिस्ट्रैक्ट होता है। और जिसे राइटिंग यहाँ बता रहे हैं कि हमारे पॉलिटिशियंस ने एक तो हमारे बच्चों को जो है पुअर न्यूट्रिशन, सैनिटाइजेशन जैसी चीज़ों से दूर रखा है, मतलब कमियाँ रही हैं, ऊपर से इनको जो लो लेवल की एजुकेशन से भी क्या हो रहा है कि ऑटोमेटिकली मतलब लेबर मार्केट में एंट्री से पहले ही उन्हें अपंग कर दिया गया है। That means वो पहले से ही जो है लो लेवल पे हैं, स्टैंड करते हैं, तो वो एक हाई लेवल के मार्केट में किस तरीके से कॉम्पिटिट कर पाएंगे ग्लोबली, ठीक है। तो एक जो एक मध्यम लेवल का बच्चा होता है, अगर उसे ना एक अच्छी क्वालिटी का जो फूड है, ठीक है ना, वो मिला, ना सैनिटेशन मिला, ना एजुकेशन मिला मिला ना स्कूल पे ना कॉलेज पे, तो आप उससे एक्सपेक्ट कर रहे हो उसकी जो स्किल्स हैं वो बहुत हाई लेवल की होगी तो कैसे होगी, ठीक है। तो यहाँ पे जो है राइटर कह रहे हैं कि यहाँ थोड़ा सा जो कंज कस रहे हैं कि ऑल दो राम टेम्पल और उन सबसे खैर ये थोड़ा सेंसिटिव है, खैर तो ये सब चीज़ें थोड़ी क्रिटिसिज्म है यहाँ पे आप लिख सकते हो, लेकिन ये एग्जाम्पल बहुत अच्छा था ये वाला कि बाहर की कंट्रीज़ ने क्या क्या किए हैं, यहाँ हम थोड़ा लेक कर रहे हैं, और इधर इसके अलावा जो हमारा ग्रॉस इनरोलमेंट रेशो है वो ज़्यादा है, लेकिन हमारे पास जो स्किल्स हैं वो काफ़ी लो है, ठीक है। तो नेक्स्ट आर्टिकल पे चलते हैं। देखिए इधर एक्सप्लेनेशन में अग्निपथ के बारे में है। आपको पता है कि जो चिराग पासवान करके जेडीयू से थे कैंडिडेट, इन्होंने बोला है कि हम इसके बारे में वापस से सोचेंगे, इसको I think इसको वापस ये आ, कुछ अमेंड करके इसमें चेंजेस करें, ठीक है। आपको पता है 2022 में बीजेपी गवर्नमेंट लेके आई थी, ठीक है। स्पेशली वापस जो राइटर बता रहे हैं कि कुछ कैंपेन जैसे पंजाब, हरियाणा, हिमाचल में इस अग्निपथ स्कीम्स को जो है इशू बनाया गया था कैंपेन में भी, ठीक है। तो देख लेते हैं अग्निपथ स्कीम क्या है। अग्निपथ स्कीम जो है मेनली पर्सन जो बिलो ऑफिस रैंक लेवल पे होते हैं, ठीक है, पर्सनल बिलो ऑफिसर रैंक पे, जैसे सोल्जर्स हो गए, एयरमैन हो गया, सेलर हो गया, इनको जो है जॉब देना हो गया एयरफोर्स पे, स्पेशली चार साल के लिए टेन्योर होता है इनका। और इनमें जो है पच्चीस परसेंट जो है रिक्रूट होते हैं, उन्हें अग्निवीर्स कहते हैं, ठीक है। और इसके अलावा जो मेनली है ये इनमें से कुछ लोग जो हैं।
कुछ लोगों को तो भेज दिया जाएगा चार साल बाद, कुछ लोगों को रखा जाएगा, ठीक है। और इनकी एज जो है सेवनटीन पॉइंट फाइव ईयर्स से ट्वेंटी थ्री ईयर्स तक होनी चाहिए, ठीक। इसके अलावा जो है अभी देखिए दो तीन बैचेस निकल चुके हैं जिसमें फोर्टी थाउजेंड अग्निवीर्स ने कंप्लीट कर दिया अपनी ट्रेनिंग और बीस हज़ार ने अभी पिछले नवंबर में स्टार्ट किया है, ठीक है, दो हज़ार तेईस के। और अभी जो है सात हज़ार तीन सौ पिचासी ने अपनी ट्रेनिंग कंप्लीट कर दी है, ठीक है। तो यहाँ पे इसके अलावा कुछ चीज़ें बताई हैं, जैसे इनको मंथली सैलरी में से थर्टी परसेंट जो है सेवा निधि फंड में देना होता है। इनको मंथली सैलरी तीस हज़ार से चालीस हज़ार पर मंथ मिलती है और जो बचे हुए जो फंड में ये दे रहे हैं वो कुल मिला के इन्हें जो जब ये चार साल कंप्लीट हो जाएगा उसमें से इलेवन पॉइंट सेवन परसेंट लाख जो है इन्हें मिलेगा, ठीक है। टैक्स एग्जाम्प्ट है वो। और अगर बाई चांस वो ऑन ड्यूटी किसी की डेथ हो जाती है किसी अग्निवीर की, तो उसकी फैमिली को जो है एक करोड़ रुपए मिलेगा सेवा निधि के पैकेज के साथ, ठीक है। एक मिनट, हाँ, इसके अलावा उन्हें जो है अगर किसी की डिसेबिलिटी हो गई है तो फोर्टी फोर लाख मिलेगा। और जो जितने भी अग्निवीर्स हैं उसमें से टोटल ट्वेंटी फाइव अग्निवीर्स ऐसे होंगे जिन्हें वापस फोर्स में लाया जाएगा आफ्टर फोर इयर्स बाद भी। बाकी लोगों को वो स्किल्स बेस्ड वो जिस हिसाब से भी वो इलेक्ट करते हैं, ठीक है। और इसके अलावा जो है यहाँ पे ये इंट्रोड्यूस किया गया था दो हज़ार बाईस में, ठीक है। और यहाँ पे राजनाथ सिंह ने भी बात बोली थी कि बहुत बड़ा गेम चेंजर होगा। और यहाँ जो है पहले क्या होता है रिक्रूटमेंट में बत्तीस साल तक होता था, लेकिन अब इसको एज कम कर दिया छब्बीस साल तक, ठीक है। और यहाँ पे ये सब चीज़ें, और यहाँ बात आ जाती है कि ये क्रिटिसिज्म के अंडर क्यों आया था। पहली बात तो इसमें बहुत कम पे होता है, लेसर पे है, बेनिफिट्स नहीं है, प्रॉस्पेक्ट्स बहुत कम है, क्योंकि मेन चीज़ तो पेंशन वगैरह काट दी जाती हैं, ठीक है। चार साल का ही टेन्योर है तो इतना एक्सपोजर नहीं मिल पाता है कैंडिडेट को, राइट। तो इसके अलावा यहाँ पे जो है यही सब चीज़ें हैं। तो होप सो जो है अभी कुछ कैंडिडेट्स ने बोला है यहाँ पे जो अलायंस वाले हैं कि इस चीज़ पे वापस सोच विचार किया जाएगा, तो देखते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे क्लाइमेट के बारे में है, तो देखिए अभी रिसेंटली क्या हुआ है, फ्राइडे को क्लाइमेट यहाँ पे यूरोपियन यूनियन का एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम है, एक मिनट यहाँ पे आएगा, आ, ये नाम नीचे है शायद, ठीक है। यूरोपियन का एक आ, ये European Copernicus climate change service है। इन्होंने बोला कि लास्ट बारह महीने में टेम्परेचर जो है मई के मंथ में बहुत ज़्यादा एक्सीड करा है और ये उम्मीद लगाई जा रही है कि आने वाले कुछ सालों में हम जो हैं डेढ़ डिग्री सेल्सियस जो है क्रॉस कर जाएंगे, जो कि आपके एटीन एटीन फिफ्टी से लेकर नाइनटीन हंड्रेड से कंपैरेटिवली ज़्यादा रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये बोला है कि इन्होंने कहा है कि और जो वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन है इसने बताई है रिपोर्ट में कि अस्सी परसेंट चांस है हम दो हज़ार चौबीस से दो हज़ार अट्ठाईस के बीच में हम one point five degree Celsius temperature cross कर जाएंगे अर्थ के।
ठीक है। और पिछले साल जबकि ये परसेंटेज सिर्फ 66% थी, इस बार 80% ही अश्योरिटी दे रहे हैं कि ये आने वाले 4-5 साल में बहुत ज़्यादा एक्सीड हो जाएगा। प्रॉब्लम पता है क्या है, एक्सीड होना नहीं है टेम्परेचर का, प्रॉब्लम ये है कि ये बहुत लॉन्गर पीरियड में रहेगा, बहुत लंबे टाइम तक ये गर्मी बना के रखेगा, ठीक है। तो इससे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स होंगी। तो यहाँ पे जो है राइटर बता रहे हैं कि देखिए 2015 में 195 कंट्रीज़ ऑल ओवर ग्लोबल में पेरिस क्लाइमेट करके एक साइन किया था, जिसमें इन्होंने बोला था कि हम जो है प्री इंडस्ट्रियल लेवल से जो टेम्परेचर है यानी 2 डिग्री लेवल सेल्सियस से कम करके लेके आएंगे, ये प्रॉमिस किया था 2015 से, ठीक है। तो इसमें ये बात जो है इन्होंने बोला था मेनली 1.5 डिग्री सेल्सियस। तो इन्होंने ये क्लियर नहीं करा था कि इंडस्ट्रियल पीरियड किस एरा से माना जाता है, कौन से साल को माना जाता है। ऑल्दो सभी के सभी नेशंस फॉर्मली 1850 से 1900 के बीच के टाइम पीरियड को मानती है, जहाँ से ग्लोबल में एक बहुत बड़ा डेवलपमेंट देखने को मिला। लेकिन कुछ जो है इंग्लैंड से मिड इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशंस को मानते हैं, क्योंकि 1700 के बाद इंजन्स वगैरह कोल का यूज़ होने लगा था, जहाँ से क्लाइमेट्स के एविडेंस हमें देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे एक ये हो गया। और 1.5 डिग्री सेल्सियस जो है मेनली इसका लिमिट एक बेस्ड माना गया है, ठीक है। अगर इससे हम ब्रीच करते हैं तो बहुत बड़े हाई फेस रिस्क हम फेस करेंगे। जैसे अगर रिस्क की अगर हम बात करें तो सी लेवल बढ़ेगा, ठीक है। सी लेवल से क्या होगा, जैसे आपके जो ग्लेशियर्स हैं वो मेल्ट होंगे, अब वो ग्लेशियर्स मेल्ट होंगे तो पानी में कन्वर्ट होगा। वाटर कहाँ जाता है, एट the end ocean में जाता है। अब ओशियन में पानी का लेवल अगर बढ़ेगा तो क्या होगा, आसपास के जो छोटे छोटे आइलैंड्स हैं वो सब डूब जाएंगे। आपका जो कोस्टल एरिया है वहाँ पे फ्लड्स बहुत ज़्यादा आएगा, साइक्लोन बहुत ज़्यादा आएगा, है ना, साइक्लोन बहुत ज़्यादा आएगा। इसके अलावा जो है पानी बना रहेगा सिटी में, और साइक्लोन के साथ साथ बारिश अगर रेनफॉल ज़्यादा बना रहेगा तो क्लाउड्स बने रहेंगे, वेदर में क्लाउड्स बने रहेंगे तो सन की रेजेज नहीं आएंगी, है ना। तो इस तरीके से पूरा इन्वायरमेंट जो है आपका कोलैप्स हो जाएगा, ठीक है। तो ये काफ़ी ज़्यादा एक सेंसिटिव है, इसलिए क्योंकि टेंशन पता है क्या है इसमें ये ना कि ये जो 1.5 डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर बढ़ना नहीं, ये थ्रेशोल्ड बहुत लंबे टाइम तक चलेगा, और बहुत लंबे टाइम तक चलना मतलब बहुत ज़्यादा हार्मफुल रहेगा ये। जैसे राइटर बता रहे हैं कि अभी रिसेंटली अगर आपने दिल्ली और राजस्थान में देखा होगा तो 50 डिग्री सेल्सियस के आसपास भी टेम्परेचर पहुंच गया था, ठीक है, हीट वेव्स के साथ साथ। तो यहाँ पे अभी अप्रैल में भी है ना, US national oceanic atmospheric administration ने भी ये बात बोली है कि आने वाले टाइम पे हमारा जो ओशन का टेम्परेचर है वो बहुत ज़्यादा बहुत मैसिव लेवल पे ब्रीच होगा, और जिससे कोरल ब्रीचिंग इवेंट बहुत बहुत फ्रिक्वेंटली देखने को मिलेगा। इससे हमारे बहुत सारे लोगों को फूड, जॉब, कोस्टल डिफेंस, ये सारी चीज़ें इम्पैक्ट होने वाली हैं, ठीक है। तो यहाँ पे और स्पेशली अगर हम देखें तो हमारे पास जो है क्रायोस्फेयर, ठीक है, जो ग्रीनलैंड आइस शीट्स हैं वो ज़्यादा बहुत तेज़ी से मेल्ट मेल्ट होंगी, कोरल्स की बहुत ज़्यादा डेप्थ होगी, डेथ हो जाएगी, ठीक है। तो ये किसने कहा, यूरोप यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने बोली है, ठीक है। तो राइटर बता रहे हैं कि देखिए मेन चीज़ जो है।
कि 2023 जो है अभी तक का वार्मेस्ट कैलेंडर ईयर रहा है और अभी जो है 1.5 डिग्री सेल्सियस के आसपास है, तो हम 1.5 को क्रॉस कर जाएंगे। इसका एक वन ऑफ द रीज़न ये भी माना जाता है, जैसे El Nino, abnormal warming surface होना भी जो है एक रीज़न माना जाता है, ठीक है। लेकिन इसी वजह से जो है यहाँ पे ये मान रहे हैं कि 2024 से 28 के बीच में आपका जो टेम्परेचर है वो 1.5 को ईजिली क्रॉस कर जाएगा और इसका बहुत बड़ा reason green house gas emission है, ठीक है, जो फॉसिल फ्यूल्स के वजह से होते हैं। बहुत सारे कंट्रीज़ आज भी जो है कोल, ऑयल, गैस को फ्रिक्वेंटली यूज़ कर रहे हैं, जो ग्रीन हाउस गैस के फॉर्म में सबसे बड़ा एमिटर का काम करता है। इसके अलावा एंथ्रोपोजेनिक रिडक्शन जो है वो बहुत बड़ा रीज़न बता रहे हैं, ठीक है। इसके अलावा इन्होंने बोला है कि जो सी ओ टू है, ठीक है, वो भी एक बहुत बड़ा रीज़न है। तो इस तरीके से राइटर कह रहे हैं कि वी आर, जैसे यू एन के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो भी बोला है कि हम अपने प्लानट के साथ खेल रहे हैं, ठीक है।